कैसे हैं आप में नेहा दमाया चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आज की वीडियो में कैसे आपको वैदनत ब्रांड के 82 मलहम के बारे में रिव्यू दूंगी इसके बारे में बताऊंगी कि ये मलहम आपकी बोड़ी को किस तरीके से फाइदा देती है इसके बेनिफेट, साइट, यूजिस, प्राइज और डोज इन सब के बारे में आज अपन डिटेल में बात करेंगे डिटेल में इसका रिव्यू करेंगे तो गईज वैदनत ब्रांड के बारे में आपने सुना ही होगा ये अपने आप में बहुत अच्छा ब्रांड है जिसके मा लोग बाग इस ब्रांच से बहुत अच्छे से अफगत भी है और इससे पहले कि कई उडियों में आपको इस ब्रांच के प्रोडक्टों का रिव्यों किया है तो चलिए गई आज अपन इसी ब्रांच के बाद कर लेते हैं बवासीर मलम गईसे जड़ी बुटियों से मिलकर बनाई गई कर आयर्विदिक कोसिदी है आयर्विदिक दवा है जिसको बैदनाद ब्रांड तरह मैनिफेक्चर किया गया है इस उसिदी का उप्यों गईसा इसके नाम से सपश्ट हो रहा है बवासीर यान की बवासीर की समस्या को जड़ से खतम करने के लिए इसका उप्यों किया जाता है भवासीर गईज दो प्रकार की होती है, खुनी भवासीर और एक बादी भवासीर, खुनी भवासीर में तो गईज खुन निकलता है और बादी भवासीर में नसो के फूल जाने से मस्य जैसे उभर जाते हैं और मस्य बाहर निकल जाते हैं, उस इस्तिति में गईज यह बहुत दर्द जलन और खुजली जैसा परेशानी आती है कई वार इस्तिती तो ऐसी हो जाती है कि आप बैठने की वी हालत में नहीं रहते हैं और ऑपरेशन कराने की नौबत तक आ जाती है उस्तिती में गईज बावासी मलम बहुत ही जादा बैस्ट माना जाता है तो आप जिस जग जाता है जो आपके जितनी भी समस्या है बावासी से रिलेटे जो भी समस्या है जो भी दिक्कत है जो भी दर्द है उस भी खतम हो जाएगा इसके अंदर गईज इंग्रीडियन में हल्दी प्रेजेंट होती है हल्दी एंटिसेप्टिक प्राकर्तिक एंटिसेप्टिक गण उसे भरपूर होती है जो आपके घावों के बंढ़ने और सूजन को कम करने में मदद करती है। इसके साथ ही आपके खुन के गिंने को रोपने में मदद करेंगी। इसके साथ साथ इसमें aloe vera gel भी प्रेजेंट होता है देसी गीवी पाये जाता है जो आपके मस्य जैसी समस्या को खतम करने का काम करती है गई जी आपके बवासीर की समस्या को जड़ से खतम कर देगी नित इसका इस्तिमाल करना है अपने बवासीर की समस्या को दूर करने के के लिए बावाशीट के मस्सों और उसके दर्दी से रहत दिलाने का ये बहुत अच्छा अच्छा उपाया है इसको स्टमाल कर सकते हैं अप इसको कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है लेकिं अगर आपको कोई साइड इफेक्ट हो तो आप एक भाई डॉक्टर की सला ले लेक वो आपके उपर डिपेंट करता है और डॉक्टर के पास अगर आप सजेशन के लिए जा रहे हैं तो उनको जरूर बताएं के मतलब आप क्या क्या चीज़ इस्तेमाल करते हैं बावासीर के लिए क्योंकि डॉक्टर को सब पता होना बहुत ही जरूरी होना चाहिए इसका प्र चाहिए पर मैं आपको और लाइन खरीदने के लिए सजेश्ट करूंगी क्योंकि आपको यह सस्ते दामों में मिल जाती है अच्छे डिसकांट में मिल जाती है पाइल्स क्रीटमेंट का यह बहुत अच्छा घरेलू उपाय है जो आपके मसाओं का आयर वीदियो को प्चार सब्सक्राब कीज़िए जिससे आपको हमारी नश्या वीडियो की अपडेट मिलती रहे और गईस बेल आगर पर जरूद पहस किजिए जिससे जो भी हम वीडियो जाता हैं वह वाधी का首शन दूर हता रहे है फिर भी गईसए अगर आपको इस परेटिक्टिकेरिअगरं पॉटक्ट के रिगाड़ कोई भी जानकरी जाननी चाहिए था आप कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कर सकते हैं हम आपके लिए में साइबलेबल रहेंगे आपकी साहता जरूर करेंगे तो गैज बवासीर खूने हो या वादी मस्से अंदर हो या बाहर सिर्फ एक या दू आपके बवासीर की समस्या को जड़ से खतम करेगा लेकिन आपको निमेत रूप से इस मलहम को लगाना होगा तो गैस चैनल को लाइक सस्क्राब कर दीजिए धन्यवाद